तीन जुलाई की श्रोदान में का स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि पवित्रता को आदि अनादि विशेष गुण के रूप में सहज अपनाने वाले पूज्य आत्मा भवा, ईजिली मतलब कि उसको अपने जीवन में अपनाने वाले। तो पूजनीय बनने का विशेष आधार पवित्रता है। जितना सर्व प्रकार की पवित्रता को अपनाते हो उतना सर्व प्रकार से पूजनीय बनते हो। सर्व प्रकार की पवित्रता में खान पान की पवित्रता, सोच की पवित्रता, रहन सहन की पवित्रता, कार्य करते हुए पवित्रता, कर्म करते हुए पवित्रता, बोलचाल करते हुए पवित्रता, संबंध संपर्क में आते हुए पवित्रता, हर प्रकार की पवित्रता और ब्रह्मचर्य भी मुख्य है। तो जो विधि पूर्वक आदि अनादि विशेष गुण के रूप से पवित्रता को अपनाते हैं वही विधि पूर्वक पूजे जाते हैं। जो हमारी वाइब्रेशंस होती हैं purity के कारण, वो वाइब्रेशन जब संसार में फैलती हैं तो उस भावना को फील करते हुए भक्त आत्मा क्या करती हैं, देवी देवताओं की पूजा करती हैं। तो हम जितनी अपनी वाइब्रेशंस को पवित्र बनाते हैं, हमारी बाकी जो आत्माएँ हैं हमारी रिमेम्बरेंस में, हमारी यादगार में परमात्मा कहते हैं, वो उतना विधि पूर्वक पूजा करते हैं। जो ज्ञानी और अज्ञानी आत्माओं के संपर्क में आते पवित्र वृत्ति मतलब एटीट्यूड, दृष्टि, देखने का नज़रिया, वाइब्रेशन से यथार्थ संपर्क संबंध निभाते हैं। स्वप्न में भी जितनी पवित्रता खंडित नहीं होती है वही विधि पूर्वक पूजे बनते हैं। स्वप्न में भी जितनी पवित्रता खंडित नहीं होती है वही विधि पूर्वक पूज्य बनते हैं। omshanti.